Hello everyone, welcome back in our channel. Friends, आप सभी का स्वागत है। मैं हूं कपिल। तो आज की हम इस वीडियो में बच्चों क्लास टेंथ मैथ का Exercise 11.1 का क्वेश्चन नंबर 11 ही आज हम देखेंगे। इससे पहले मैंने क्वेश्चन नंबर 10 और बेसिक का वीडियो मैंने पहले ही अपलोड कर दिया। जो बच्चे हमारे साथ न्यू जुड़े प्लीज़ आप जाके पहले बेसिक देखिएगा, देन उसके बाद आप वन बाई वन वीडियोज़ को देखते हुए जब आप 11 क्वेश्चन तक आओगे तो बिलीव मी आपके सारे जो डाउट हैं आपके क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपना सेशन। क्वेश्चन मैंने ऑलरेडी बच्चों इस पेपर में पहले ऑलरेडी मैंने लिख रखा है, आप अपनी एनसीईआरटी जो न्यू बुक है आप उसको ओपन कर सकते हो। तो क्वेश्चन में आपसे क्या बोला गया बच्चों, एक car has two wipers which do not overlap. एक कार है, जैसा कि हम सभी लोगों को पता है, कार में दो वाइपर्स होते हैं जो उसके मिरर को साफ करते हैं, जो ओवरलैप नहीं करते। मैंने आपको यहाँ पे समझाने के लिए डायग्राम भी ड्रॉ कर दिया। एक हमारा यहाँ पे वाइपर ये रहा और एक आपका ये रहा। जब ये राउंड करते हैं कुछ इसी शेप में करते हैं जो कि ओवरलैप एक दूसरे को नहीं करते, ऐसा क्वेश्चन में बोला गया और ऐसा होता भी है। ओके, तो नाउ फिर आगे बोला गया each wiper has blade of 25 centimetre sweeping through. अब जो ये वाइपर्स हैं जो साफ करते हैं मिरर को, उनकी जो लेंथ है बच्चों वो आपकी क्या है 25 सेंटीमीटर, 25 सेंटीमीटर उसकी क्या है लेंथ है। एंड जिस एंगल पे ये उसको साफ करते हैं मिरर को, तो एंगल ये क्रिएट करते हैं 115 डिग्री का। ये क्वेश्चन में आपसे बोला गया है। फिर पूछा क्या गया, देखिए find the total area cleaned at sweep of the blades. उन ब्लेड्सों के द्वारा कितना एरिया वो क्लीन किया गया। आपको पाई की वैल्यू 22/7 आपको यहाँ पे यूज़ करनी है। तो देखिए डायग्राम में मैंने यहाँ पे ड्रॉ कर रखे दो वाइपर्स, ओके, जिनकी लेंथ 25 एंगल 115 का ये बनाते हुए क्लीन करते हैं, यानी कि आपसे इन्होंने कितना एरिया ये क्लीन किया ये आपको बताना है। तो आप जब इसको ध्यान से देखोगे बच्चों तो आपको एक सेक्टर बनता हुआ नजर आएगा। तो सिंपली क्या करेंगे, हम एरिया ऑफ सेक्टर निकालेंगे। पहले हम एक ब्लेड का निकाल लेंगे, जो एक ब्लेड का होगा वह वही सेम आंसर आपका सेकंड का होगा, क्योंकि सेकंड वाले की जो मेजरमेंट है बिल्कुल सेम है। टोटल के लिए फिर क्या करेंगे, दोनों को ऐड कर देंगे या फिर आप डायरेक्टली मल्टीप्लाई भी आप कर सकते हो। तो चलिए सॉल्व करते हैं। तो एरिया, एरिया स्वीप भी आप लिख सकते हो, मैं लिख सकता हूँ area cover by one blade. पहले मैं वन ब्लेड का निकाल रहा हूँ, ठीक है, दूसरे का निकालेंगे टू से मल्टीप्लाई कर देंगे सिर्फ, तो टोटल आ जाएगा, बिकॉज जो दोनों ब्लेड्स हैं उनकी जो मेजरमेंट है लगभग सेम ही है सारी की सारी। तो जो फॉर्मूला होता है वो आपका होता है theta upon three sixty multiply pi r square. तो देखो आपको इसमें देखो एंगल भी आपको गिवन है, जो एंगल था बच्चों वो आपको दे रखा है 115 डिग्री, ओके, एंड जो रेडियस है वो आपको बच्चों दे रखा है 25 सेंटीमीटर। तो सेम यही जो वैल्यू है हमें इस फॉर्मूले में पुट कर देनी है। फिर उसके बाद बाकी बची हुई सिंपल सी कैलकुलेशन, तो 115 upon 360 degree multiply 22 upon 7 and आपका जो रेडियस है वो आपका 25 है, तो 25 का स्क्वायर ये आपका हो जाएगा। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो ये 5 से आपका 23 टाइम एंड 5 से आपका ये 70, हम्म, कितना होगा, 72 टाइम। ओके, देन फिर आप इसको अभी और कैंसिल आउट कर सकते हैं, 2 से 11 टाइम, 2 से आपका ये 36 टाइम यहाँ पे कट हो जाएगा। तो रिमेनिंग पार्ट आपका रह गया बच्चों 23 मल्टीप्लाई 11, 25 का स्क्वायर 625 आपका होता है एंड अपॉन में आपका रह गया 36 मल्टीप्लाई 7। जब आप इसको कैलकुलेट करोगे तो आपको जो आंसर मिलेगा बच्चों वो आपको यहाँ पे मिलेगा, मैं कैलकुलेट ऑलरेडी कर रखा है मैंने, तो आपको मिलेगा 158 125 डिवाइडेड बाई 252 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये जो एरिया आपका निकल के आया है बच्चों, ये निकल के आया है एक ब्लेड का। तो आपसे पूछा गया टोटल दोनों मिलके कितना एरिया स्वीप करेंगे, तो क्या करेंगे, सेम मेजरमेंट के दोनों हैं तो क्या करेंगे, 2 से मल्टीप्लाई यहाँ पे कर देंगे। तो आपको लिखना है total area, total area okay sweep by blades, ठीक है। एक ने अगर इतना किया हुआ तो दोनों मिलके इसका डबल करेंगे क्योंकि सेम मेजरमेंट है। 2 मल्टीप्लाई 158 125 डिवाइडेड बाई 252। तो आपको क्या करना है, 2 से इसको नीचे वाला जो डिनोमिनेटर है इसको कैंसिल आउट कर देना है। तो you will get 158 125 divided by two one ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व सेंटीमीटर स्क्वायर। यानी कि जो दोनों ब्लेड्स हैं मिलके कितना एरिया करेंगे, 158 125 डिवाइडेड बाई 1 कितना आया है, 26 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये था हमारा एरिया ऑफ सेक्टर पे डिपेंड ये क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर 11। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में क्वेश्चन नंबर 12 के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, take care and wait for the next video.